apna NCERT learner में आपका स्वागत है। आज हम चैप्टर 4 पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Forest Society and Colonialism। तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं इसको जानने से पहले आइए हम जान लेते हैं कि इस चैप्टर को हम क्यों पढ़ रहे हैं। तो मॉडर्न वर्ल्ड का इमरजेंस कैसे हुआ, इस बात पर विचार करते हुए हम अक्सर फैक्ट्रीज और सिटीज पर ही ध्यान देते हैं और इसके अलावा मार्केट को सप्लाई करने वाले इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चरल सेक्टर पर ही ध्यान देते हैं। हम ये भूल जाते हैं कि इन सेक्टर के बाहर भी दूसरी इकोनॉमीज भी हैं, दूसरे लोग भी हैं जो नेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं। मॉडर्न आई से देखने पर ऐसा लगता है कि पेस्टोरलिस्ट और फॉरेस्ट ड्वेलर्स का मतलब कि चरवाहा और वनवासियों का जो लाइफ है वो अतीत में कहीं अटक कर रह गया है। और जब हम कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड के इमरजेंस का स्टडी करते हैं तो उनके प्रति जो है हमारा रवैया कुछ ऐसा रहता है मानो उनकी जिंदगी का जो है कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। इसलिए हमें जो है उनकी जिंदगी के बारे में जानना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि वे अपनी दुनिया में कैसे रहते हैं, कैसे वे अपनी रोजी रोटी चलाते हैं, क्योंकि ये लोग भी जो हैं पूरी तरह से उस दुनिया का हिस्सा हैं जिसमें हम आज रह रहे हैं। और हमें ये याद रखना चाहिए कि वे गुजरे हुए जमाने के बचे खुचे लोग नहीं हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि इस चैप्टर को हम क्यों पढ़ रहे हैं। अब चलिए देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो इस चैप्टर में जो है हम जंगलों की सैर करेंगे। यहाँ हम देखेंगे कि जंगलों में रहने वाले जो कम्युनिटीज हैं वो जंगलों का किस-किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। यहाँ हमें पता चलेगा कि नाइनटीन सेंचुरी में इंडस्ट्रीज और अर्बन सेंटर्स, इसके अलावा शिप्स और रेलवेज के ग्रोथ से टिम्बर और अन्य जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट थे उनके लिए जंगलों पर दबाव जो है वो कितना बढ़ गया था। इन नई जरूरतों और मांगों के चलते जो है जंगलों के प्रयोग मतलब कि फॉरेस्ट यूज से जो संबंधित रूल्स थे उसको बदले गए और जंगलों को ऑर्गेनाइज करने का जो तरीका था उसमें भी बदलाव आया। इन सारे डेवलपमेंट से जो है फॉरेस्ट रिसोर्सेज का इस्तेमाल करने वाले जो लोकल कम्युनिटीज थे उनकी जिंदगी पर भी बहुत असर पड़ा। उन्हें जो है नया सिस्टम में काम करने और अपने जीवन को नए तरीके से ऑर्गेनाइज करने के लिए फोर्स किया गया। लेकिन इसी में जो है कई बार उन्होंने रूल्स के खिलाफ बगावत भी की और सरकारों को जो है अपने रूल्स बदलने के लिए फोर्स किया।
तो इस चैप्टर में जो है हमें इस बात का अंदाजा मिलेगा कि इन डेवलपमेंट्स का जो है क्या हिस्ट्री रहा है। तो चलिए फिर चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और चैप्टर की एक एक लाइन को बहुत ही अच्छे से समझते हैं। तो अपने स्कूल और घर में जो है चारों ओर नजर दौड़ाकर देखें और उन सभी चीजों को पहचानें जो जंगल की हैं, जैसे इस बुक का पेपर, डेस्क एंड टेबल्स मतलब कि मेज और कुर्सियां, डोर्स और विंडोज मतलब कि दरवाजे और खिड़कियां। इसके अलावा वे रंग जिनसे आपके कपड़े रंगे जाते हैं, स्पाइसेस मतलब कि मसाले जो कि हमारे खाने में यूज होता है, टॉफ़ी के सेलोफेन रैफर, बीड़ी के तेंदू लीफ, गम, हनी, कॉफ़ी, टी और रबर, साथ ही चॉकलेट में इस्तेमाल होने वाला ऑयल जो कि साल के सीड से निकलता है, टैनिन जिसे स्किन को कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है, और साथ ही साथ दवाओं के रूप में इस्तेमाल होने वाली जड़ी बूटियां, इन सब को भी हमें नहीं भूलना चाहिए। और ये भी अगर आपको कम लगा तो फॉरेस्ट और भी हमें बहुत कुछ देती है, जैसे कि बैम्बो मतलब कि बांस, जलावन की लकड़ी, ग्रास, चारकोल, पैकिंग में इस्तेमाल होने वाली वस्तुएं, फ्रूट्स, फ्लावर्स, एनिमल्स, बर्ड्स और भी बहुत सारी चीज़ें। हम जो है अमेज़न फॉरेस्ट और वेस्टर्न घाट, यहाँ पर 500 से ज़्यादा वेराइटीज़ के प्लांट के जो स्पीसीज हैं उनको देख सकते हैं। लेकिन ये जो डाइवर्सिटी है ये धीरे-धीरे खत्म हो रही है। इंडस्ट्रियलाइजेशन के दौर में लगभग 1700 से लेके 1995 के बीच में 13.9 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर जो फॉरेस्ट है उसको साफ कर दिया गया, जो कि वर्ल्ड के टोटल एरिया के 9.3% लगभग था। और इसको साफ किया गया इंडस्ट्रियल यूज के लिए, कल्टीवेशन के लिए, पेस्चर के लिए और फ्यूल के लिए। तो चलिए आगे हम देखते हैं कि डिफॉरेस्टेशन जो है क्यों हुआ, मतलब वनों का जो विनाश हुआ वो क्यों हुआ। तो फॉरेस्ट के डिसअपियर होने को ही डिफॉरेस्टेशन कहते हैं। ये जो डिफॉरेस्टेशन है ये कोई नई समस्या नहीं है। वैसे तो जो ये प्रक्रिया है यह सदियों से चली आ रही थी, लेकिन कॉलोनियल रूल के दौरान ये ज़्यादा सिस्टमेटिक और एक्सटेंसिव हो गया, मतलब काफ़ी ज़्यादा रूप में होने लगा।
आइए भारत में डिफॉरेस्टेशन के कुछ कारणों पर ध्यान दें। तो हमारा अगला टॉपिक है लैंड टू बी इंप्रूव्ड। तो 1600 में इंडिया के लैंडमास के लगभग वन सिक्स्थ हिस्से पर जो है खेती की जाती थी। आज जो है यह आंकड़ा बढ़कर हाफ मतलब कि आधे तक पहुंच गया है। इन सदियों के दौरान जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई और फूड की जो डिमांड है वो बढ़ती गई, वैसे वैसे पीजेंट्स मतलब कि किसान भी जो है जंगलों को साफ करके जो खेती की बाउंड्रीज है उसको बढ़ाने लगे। कॉलोनियल पीरियड में खेती में जो है वो तेजी से एक्सपेंशन हुआ। इसकी जो है कई रीजंस थी। पहला रीजन ये था कि ब्रिटिश ने कमर्शियल क्रॉप जैसे कि जूट, शुगर, वीट और कॉटन के प्रोडक्शन के लिए जमकर इनकरेज किया। नाइनटीन सेंचुरी के यूरोप में बढ़ती अर्बन पॉपुलेशन का पेट भरने के लिए फूड ग्रेन्स की जरूरत थी। इसके अलावा इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के लिए भी रॉ मटेरियल्स की जरूरत थी, लिहाजा इन फसलों की जो मांग में जो है इजाफा हुआ था। अगर हम सेकेंड रीजन की बात करें तो वो ये थी कि नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में कॉलोनियल स्टेट ने जो है वो जंगलों को अनप्रोडक्टिव समझ लिया था। उनके हिसाब से अगर बात करें तो इस फालतू के जगह पर खेती करके एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स और रेवेन्यू को जो है पैदा किया जा सकता था और इस तरह से स्टेट की इनकम में बढ़ोतरी की जा सकती थी। यही वजह थी कि 1880 और 1920 के बीच में जो कल्टीवेटेड एरिया है उसमें 6.7 मिलियन हेक्टेयर की बढ़ोतरी हुई। हम जो है कल्टीवेशन के एक्सपेंशन मतलब कि खेती के विस्तार को जो है प्रोग्रेस का साइन मानते हैं, लेकिन हमें जो है ये नहीं भूलना चाहिए कि जमीन को जोतने के पहले जंगलों की कटाई करनी पड़ती है। इसी थॉट के साथ आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला टॉपिक है स्लीपर्स ऑन द ट्रैक्स, मतलब पटरी पर स्लीपर। ये स्लीपर जो है वो रेल की पटरी के आर पार लगे लकड़ी के प्लैंक होते हैं, मतलब कि तख्ते जैसा होता है, जो पटरियों को उनकी जगह पर रोके रखते हैं। तो नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत तक इंग्लैंड में जो ओक के फॉरेस्ट थे वो डिसअपियर होने लगे थे। इसकी वजह से रॉयल नेवी के लिए जो टिम्बर की सप्लाई चाहिए थी उसमें मुश्किलें खड़ी हुई।
स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल टिम्बर की रेगुलर सप्लाई के बिना इंग्लिश शिप जो है वो भला कैसे बन सकते थे, और शिप के बिना जो इंपीरियल पावर है वो कैसे बचाई और बनाए रखी जा सकती थी। इसलिए 1820 के दशक में सर्च पार्टी को जो है वो इंडिया भेजा गया ताकि फॉरेस्ट रिसोर्स को जो है वो एक्सप्लोर कर सके। इसके फलस्वरूप एक डिकेड के भीतर ही बड़े पैमाने पर पेड़ काटे जाने लगे और भारी मात्रा में जो है टिम्बर का इंडिया से एक्सपोर्ट होने लगा। इसके बाद 1850 के दशक में रेलवेज के स्प्रेड ने जो है लकड़ी के लिए एक नई तरह की मांग पैदा कर दी, क्योंकि कॉलोनियल ट्रेड और इंपीरियल ट्रूप्स के मूवमेंट के लिए रेलवे लाइंस की जरूरत थी। वहीं लोकोमोटिव को चलाने के लिए फ्यूल के तौर पर और रेल की पटरियों को जोड़े रखने के लिए स्लीपरों के रूप में लकड़ी की भारी जरूरत थी। और एक माइल लंबी रेल की पटरी के लिए 1760 से लेके 2000 स्लीपर्स की जरूरत पड़ती थी। इन सब से भारत में जो है रेल लाइनों का जो जाल है वो 1860 के दशक से तेजी से फैला। 1890 तक आते आते लगभग 25,500 किलोमीटर लंबी लाइनें जो है वो बिछाई जा चुकी थी और 1946 में जो है इन लाइनों की जो लंबाई है वो 7,65,000 किलोमीटर तक बढ़ चुकी थी। रेलवे ट्रैक के स्प्रेड के साथ साथ जो है बड़ी संख्या में पेड़ भी काटे गए और इसका एक एग्जाम्पल जो है हम मद्रास प्रेसिडेंसी में देख सकते हैं, जहां 1850 के दशक में हर साल 35,000 जो ट्रीज हैं वो स्लीपरों के लिए काटे गए। गवर्नमेंट जो है अपनी रिक्वायर्ड क्वांटिटीज को पूरा करने के लिए इंडिविजुअल को कॉन्ट्रैक्ट देने लगी, जिसके बाद इन कॉन्ट्रैक्टर्स ने जो है बिना सोचे समझे पेड़ काटना शुरू कर दिया और जिसका नतीजा ये सामने आया कि रेलवे ट्रैक के इर्द गिर्द जंगल जो है वो तेजी से गायब होने लगी। तो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे प्लांटेशंस की, मतलब अब हम बागानों की बात करेंगे। तो यूरोप में टी, कॉफी और रबर की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए इन चीजों के जो है प्लांटेशन बनाए गए और इनके लिए भी नेचुरल फॉरेस्ट का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है साफ किया गया, मतलब कि क्लियर किया गया। इसके बाद कॉलोनियल गवर्नमेंट ने जो है जंगलों को अपने कब्जे में लेकर उनके वास्ट एरिया को जो है बहुत ही चीप रेट पर यूरोपियन प्लांटर को सौंप दिया।
इसके बाद इन इलाकों को इनक्लोज करके जंगलों को साफ कर दिया गया और टी और कॉफी की जो खेती है वो की जाने लगी। तो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे the rise of commercial forestry. तो हमने पिछले सेक्शन में देखा कि सीप और रेल की पटरियां बिछाने के लिए जो है ब्रिटिश को फॉरेस्ट की जरूरत थी। ब्रिटिश को जो है अब इस बात की चिंता थी कि लोकल पीपुल्स द्वारा जंगलों का जो उपयोग हो रहा है, मतलब कि यूज हो रहा है, और ट्रेडर्स द्वारा जो पेड़ों की अंधाधुंध कटाई हो रही है उससे फॉरेस्ट जो है नष्ट हो जाएंगे। इसलिए उन्होंने डाइट्रिच ब्रांडिस नाम के जर्मन एक्सपर्ट को जो है इस विषय पर एडवाइस के लिए बुलाया और उसे जो है first inspector general of forest बना दिया गया। इसके बाद ब्रांडिस ने जो है ये रियलाइज किया कि एक प्रॉपर सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा ताकि फॉरेस्ट को जो है मैनेज किया जा सके और लोगों को जो है वो ट्रेंड करना होगा साइंस ऑफ कंजर्वेशन में, जिसके लिए लीगल सैंक्शन मतलब कि कानूनी मंजूरी की जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा फॉरेस्ट रिसोर्सेज को यूज करने के लिए रूल्स को फ्रेम करना पड़ेगा। इन सब के अलावा पेड़ों की कटाई और ग्रेजिंग को जो है रेस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा ताकि फॉरेस्ट को जो है वो प्रिजर्व किया जा सके टिम्बर प्रोडक्शन के लिए। और जो कोई भी ट्री को कट करेगा बिना इस सिस्टम को फॉलो किए हुए उसे पनिश किया जाएगा। इस तरह ब्रांडिस ने जो है 1864 में इंडियन फॉरेस्ट सर्विस को सेटअप किया और इंडियन फॉरेस्ट एक्ट ऑफ 1865 को फॉर्मुलेट करने में हेल्प किया। इसके बाद 1906 में the imperial forest research institute जो है वो सेटअप किया गया देहरादून में, और यहाँ जो ये सिस्टम पढ़ाते थे उसे जो है साइंटिफिक फॉरेस्ट्री कहते थे। लेकिन इकोलॉजिस्ट सहित आज जो है बहुत सारे लोग जो हैं ये मानते हैं कि ये सिस्टम जो था वो साइंटिफिक बिल्कुल भी नहीं था। फिर भी उस समय जो है साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के नाम पर डिफरेंट टाइप्स के जो ट्रीज थे उनको काट डाला गया और उनकी जगह जो है स्ट्रेट रो में एक ही किस्म के, मतलब कि एक ही टाइप के जो ट्री हैं वो लगा दिए गए। इसी को प्लांटेशन कहा जाता है। इसमें जो है फॉरेस्ट ऑफिशियल फॉरेस्ट को सर्वे करते हैं, फिर जो एरिया में डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रीज हैं उसको एस्टिमेट करते हैं और इसके बाद जो है फॉरेस्ट मैनेजमेंट के लिए वर्किंग प्लान बनाया जाता है। इसमें जो है वे प्लान करते हैं कि कितना प्लांटेशन एरिया जो है वो कट करना है हर साल। कटाई के बाद खाली जमीन पर जो है फिर से पेड़ लगाए जाने थे ताकि कुछ ही सालों में यह एरिया जो है फिर से कटाई के लिए तैयार हो जाए। तो इस तरह से ये प्रोसेस चलता रहता था।
1865 में फॉरेस्ट एक्ट के लागू होने के बाद जो है इसे दो बार अमेंड किया गया, एक बार तो 1878 में और दूसरी बार 1927 में। 1878 के एक्ट में जो है फॉरेस्ट को तीन कैटेगरी में बांट दिया गया। एक था रिजर्व, दूसरा था प्रोटेक्टेड और तीसरा था विलेज फॉरेस्ट। और इसमें बेस्ट फॉरेस्ट को जो है रिजर्व फॉरेस्ट कहा जाता था। इसमें जो है विलेजर कुछ भी फॉरेस्ट से नहीं ले सकते थे, चाहे वो खुद का यूज करने वाला सामान भी क्यों ना हो। उन्हें जो है हाउस बिल्डिंग या फ्यूल के लिए जो वुड चाहिए था वो उन्हें प्रोटेक्टेड या विलेज फॉरेस्ट से लेना था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखें कि लोगों का जो जीवन है वो कैसे प्रभावित हुआ, मतलब how were the lives of people affected. तो एक अच्छा फॉरेस्ट जो है कैसा होना चाहिए, इसके बारे में फॉरेस्टर और विलेजर के जो आइडियाज थे वो बहुत ही अलग थे। जहां एक तरफ विलेजर जो है अपनी अलग-अलग जरूरतों जैसे कि फ्यूल, फॉडर और लीव्स के लिए जो है वे फॉरेस्ट में मिक्सचर ऑफ स्पीसीज चाहते थे। मतलब वे जो है ट्रीज के बहुत सारे स्पीसीज जो है वो फॉरेस्ट में चाहते थे। वहीं दूसरी तरफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को जो है ऐसे पेड़ों की जरूरत थी जो कि सूटेबल हो सीप और रेलवे की बिल्डिंग में, मतलब कि बनाने में। उन्हें ऐसा पेड़ चाहिए था जो काफी हार्ड हो और इसके साथ-साथ काफी लंबा और सीधा हो, मतलब कि टॉल और स्ट्रेट हो। इसलिए पर्टिकुलर स्पीसीज के जैसे कि टीक और साल को जो है प्रमोट किया गया और जो दूसरे किस्म के पेड़ थे उनको काट डाला गया। वहीं अगर हम फॉरेस्ट एरिया में बात करें कि लोग जो हैं फॉरेस्ट प्रोडक्ट का किस लिए यूज करते हैं, तो हमें फॉरेस्ट प्रोडक्ट जैसे कि रूट्स, लीव्स, फ्रूट्स और ट्यूबर्स का जो है बहुत तरह का इस्तेमाल मिलेगा। जैसे कि फ्रूट्स और ट्यूबर्स जो कि काफ़ी न्यूट्रिशियस होती है उसको खाने के लिए यूज करते हैं। और खासकर ये जो है तब देखने को मिलता है जब मानसून के दौरान फसल कटकर घर ना आई हो। इसके अलावा हर्ब्स मतलब कि जड़ी बूटी का इस्तेमाल जो है वो मेडिसिन मतलब कि दवाई बनाने के लिए होता है। लकड़ी का जो यूज है वह हल जैसी खेती के औजार बनाने के लिए किया जाता है। वहीं बैम्बू मतलब बांस का जो है वो एक्सीलेंट फेंस बनता है। इसके साथ साथ उसे बास्केट और अम्ब्रेला मतलब कि टोकरी और छतरी बनाने के लिए भी किया जाता है। इन सब के अलावा सूखी हुई स्कूप्ड आउट गार्ड मतलब कि वो खोल जैसा होता है उसका प्रयोग जो है पानी की बोतल के रूप में किया जाता है।
तो हम एक तरह से कह सकते हैं कि जंगलों में जो है लगभग सब कुछ उपलब्ध है। पत्तों को जोड़ जोड़ कर डिस्पोजेबल प्लेट्स और कप जो है बनाई जा सकती हैं। सियादी जो कि बहुरिया बहेली है, उसकी लताओं से जो है रस्सी बनाई जा सकती है। सेमूर जो कि सिल्क कॉटन है, उसकी कांटेदार छाल पर जो है, मतलब कि बार्क पर जो है वेजिटेबल छिली जा सकती हैं। और महुए के पेड़ से जो है खाना पकाने और रोशनी के लिए तेल जो है निकाला जा सकता है। तो हम देख सकते हैं कि जंगलों में जो है लगभग सब कुछ उपलब्ध है। तो हम आगे देखते हैं कि जब फॉरेस्ट एक्ट आया तो उसके चलते देश भर में जो गांव वालों की मुश्किलें थी उससे बढ़ गईं। इस एक्ट के बाद घर के लिए लकड़ी काटना, पशुओं को मतलब कि जानवरों को चराना, फ्रूट्स और रूट्स को कलेक्ट करना, इसके अलावा हंटिंग और फिशिंग, ये सब जो है इलीगल हो गई, मतलब गैर कानूनी हो गई। अब जो है उनके पास जंगलों से लकड़ी चुराने के अलावा कोई चारा नहीं बचा और पकड़े जाने की स्थिति में वे फॉरेस्ट गार्ड की दया पर होते थे जो उनसे घूस लेते थे। उधर फ्यूल वुड कलेक्ट करने वाली जो औरतें हैं वे विशेष तौर से परेशान रहने लगी। और अब जो है पुलिस कांस्टेबल और फॉरेस्ट गार्ड जो है वो मुफ्त खाने पीने की मांग करके लोगों को तंग करने लगे। तो ये तो हमने देखा कि जो लोग फॉरेस्ट पर डिपेंडेंट थे उन पर क्या इफेक्ट्स पड़े। अब हम देखेंगे कि how did forest rule affect the cultivation, मतलब फॉरेस्ट एक्ट से जो है खेती कैसे प्रभावित हुई। तो अगर हम one of the major impact की बात करें यूरोपियन Colonialism का, तो वो था प्रैक्टिस ऑफ शिफ्टिंग कल्टीवेशन पर या स्वेडन एग्रीकल्चर पर। यह जो है एक तरह का ट्रेडिशनल एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस था जो कि एशिया, अफ्रीका और साउथ अमेरिका के बहुत सारे पार्ट्स में होता था। इसके जो है कई लोकल नेम थे, जैसे कि साउथ ईस्ट एशिया में लादिंग, सेंट्रल अमेरिका में मिल्पा, अफ्रीका में चितमेन या तावी और श्रीलंका में चेना। अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ जो है स्वीडन एग्रीकल्चर के लिए धया, पेंदा, बेवर, नेवर, झूम, पोरू, खदांद और कुमड़ी जैसे लोकल टर्म हैं। अगर हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन के लिए बात करें तो इसके लिए जंगल के कुछ भागों को बारी-बारी से काटा और जलाया जाता है। फिर मॉनसून की पहली बारिश के बाद इस ऐश में मतलब कि राख में बीज जो है वो बो दिए जाते हैं और अक्टूबर नवंबर में जो है फसल काटी जाती है।
इन खेतों पर एक दो साल खेती करने के बाद इन्हें 12 से 18 साल तक के लिए परती मतलब कि फैलो छोड़ दिया जाता है, जिससे वहां फिर से फॉरेस्ट आ जाए। इन प्लॉट्स पर जो है मिक्सचर ऑफ क्रॉप्स को उगाया जाता है, जैसे सेंट्रल इंडिया और अफ्रीका में मिलेट्स मतलब कि ज्वार बाजरा, ब्राजील में मेनियोक मतलब कि कसावा, और लैटिन अमेरिका के अदर पार्ट्स में जो है मेज और बीन्स मतलब कि मक्का और फलिया उगाई जाती है। लेकिन जो यूरोपियन फॉरेस्टर थे उनकी नज़र में जो है यह तरीका जंगल के लिए नुकसानदेह था। उन्होंने महसूस किया कि जहां कुछ सालों के अंतर पर खेती की जा रही हो, ऐसी जमीन पर जो है वो रेलवे के लिए टिम्बर नहीं उगाए जा सकते। साथ ही जंगल जलाते समय जो बाकी वैल्यूएबल पेड़ होते थे जैसे कि टिम्बर वाला, उसके भी आग की लपटों में आ जाने का खतरा बना रहता था। इसके साथ साथ शिफ्टिंग कल्टीवेशन के कारण जो सरकार थी मतलब जो गवर्नमेंट थी, उसके लिए टैक्स का हिसाब रखना भी मुश्किल था। इसलिए गवर्नमेंट ने जो है शिफ्टिंग कल्टीवेशन पर रोक लगाने का फैसला किया। इसके परिणाम स्वरूप बहुत सारे कम्युनिटीज को जो है जबरदस्ती जंगलों में उनके घर से डिस्प्लेस कर दिया गया। इसके बाद कुछ को जो है अपना ऑक्यूपेशन मतलब कि पेशा जो है वो बदलना पड़ा, तो कुछ को जो है छोटे बड़े रिबेलियन के जरिए जो है विरोध किया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे हु कुड हंट, मतलब शिकार की आजादी किसे थी। तो नए फॉरेस्ट लॉ ने जो है फॉरेस्ट ड्वेलर मतलब कि वनवासी के जीवन को जो है एक और तरीके से प्रभावित किया। फॉरेस्ट लॉ के पहले जंगलों में या उनके आसपास रहने वाले जो बहुत सारे लोग थे वे डियर और पार्ट्रिजेस मतलब कि हिरन और तीतर जैसे छोटे मोटे शिकार करके अपना जीवन चला रहे थे। लेकिन फॉरेस्ट लॉ के कारण जो है ये कस्टमरी जो प्रैक्टिस था वो अब गैरकानूनी हो गया। अब जो है शिकार करते हुए पकड़े जाने वालों को जो है वो पोचिंग के लिए पनिश किया जाने लगा। तो जहां एक तरफ फॉरेस्ट लॉ ने जो है लोगों के शिकार के जो कस्टमरी राइट थे उससे वंचित कर दिया, वहीं बड़े जानवरों का जो शिकार है वो एक खेल बन गया। इंडिया में टाइगर और दूसरे जानवरों का जो शिकार है वो सदियों से कोर्ट और नोबिलिटी कल्चर का हिस्सा रहा था। बहुत सारे मुगल पेंटिंग में जो है प्रिंसेस और एम्पायर को जो है शिकार का मजा लेते हुए दिखाया गया है।
लेकिन कॉलोनियल रूल के अंदर जो है स्केल ऑफ हंटिंग जो है इतना बढ़ गया कि बहुत सारे स्पीसीज जो हैं वो लगभग एक्सटिंक्ट हो गई, मतलब कि एक तरह से खत्म हो गई। ब्रिटिश की नज़र में जो बड़े जानवर हैं वे वाइल्ड, प्रिमिटिव और सैवेज सोसाइटी के साइन हैं। उनका मानना था कि खतरनाक जानवरों को मारकर वे जो है इंडिया को सिविलाइज बनाएंगे। टाइगर, वुल्फ्स मतलब कि बाघ, भेड़िए और दूसरे बड़े जानवरों के शिकार पर जो है यह कहकर इनाम दिए गए कि इनसे जो है किसानों को खतरा है। 1875 से 1925 के बीच में जो है इनाम के लालच में 80,000 से ज़्यादा बाघ मतलब कि टाइगर, 1,50,000 तेंदुए मतलब कि लियोपार्ड और 2 लाख भेड़िए मतलब कि वुल्फ्स को जो है मार गिराए गए। और धीरे धीरे टाइगर के शिकार को जो है एक स्पोर्टिंग ट्रॉफी के रूप में देखा जाने लगा। और इसका नतीजा यह देखने को मिला कि महाराजा ऑफ सरगुजा अकेले ही लगभग 1157 टाइगर्स और 2000 लियोपार्ड को मार चुके थे, और वो भी 1957 तक। इसके अलावा ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर जॉर्ज यूले ने भी 400 से ज्यादा टाइगर को मारा था। शुरुआत में तो जंगल के कुछ इलाके जो हैं वो शिकार के लिए ही रिजर्व किए गए थे। काफी समय बाद जो है इन्वायरमेंटलिस्ट और कंजर्वेटर्स ने जो है आवाज उठाई कि जानवरों की जो इन सारी स्पीसीज हैं इनकी प्रोटेक्शन होनी चाहिए, ना कि इनको मारा जाना चाहिए। और तब जाके धीरे-धीरे इसमें कमी देखी गई। तो आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है new trades, new employments and new services, मतलब कि नया व्यापार, नया रोजगार और नई सेवाएं। तो जंगलों पर जो है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कंट्रोल हो जाने से लोगों को कई तरह के नुकसान हुए, लेकिन कुछ लोगों को जो है ट्रेड के नए अपॉर्चुनिटीज का भी लाभ मिला। बहुत सारे कम्युनिटीज ने जो है अपने ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन को छोड़ दिया और फॉरेस्ट प्रोडक्ट का जो ट्रेड है उसको शुरू कर दिया। और ये जो है सिर्फ इंडिया में ही नहीं पूरे दुनिया में देखने को मिला। एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो मिड नाइनटीन सेंचुरी में जैसे ही रबर की डिमांड बढ़ी, ब्राजीलियन अमेज़न के जो मुंद्रुकू पीपुल थे, जो कि ऊंची जगहों वाले गांव में रहते थे और मैनियोक को उगाते थे, उन्होंने रबर ट्री से जो है लैटेक्स कलेक्ट करने लगे ताकि ट्रेडर को सप्लाई कर सके। और ग्रेजुअली जो है वे ट्रेडिंग पोस्ट की ओर नीचे उतर आए और पूरी तरह से जो है ट्रेडर पर डिपेंडेंट हो गए।
अगर हम इंडिया की बात करें तो फॉरेस्ट प्रोडक्ट का जो ट्रेड है कोई अनोखी बात नहीं थी। मिडाइवल पीरियड से ही हमें बहुत सारे रिकॉर्ड्स मिले हैं जिसमें आदिवासी जो कम्युनिटीज थे वे नोमैडिक कम्युनिटीज जैसे कि बंजारा के माध्यम से एलिफेंट की ट्रेडिंग के अलावा और भी बहुत सारे गुड्स जैसे कि hides, horns, silk cocoons, ivory, bamboo, spices, fibres, grasses, gums और रेजिन्स, मतलब कि खाल, सींग, रेशम के कोए, हाथी दांत, बांस, मसाले, रेशे, घास, गोंद और रॉल के व्यापार के सबूत जो हैं मिलते हैं। हालांकि ब्रिटिश के आने से जो है अब ट्रेड कंप्लीटली रेगुलेटेड होने लगा गवर्नमेंट के द्वारा। इसके बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो है बहुत सारे लार्ज यूरोपियन ट्रेडिंग फर्म्स को जो है पर्टिकुलर एरिया में फॉरेस्ट प्रोडक्ट का ट्रेड करने का सोल राइट दे दिया। ग्रेजिंग और हंटिंग जो कि लोकल पीपल के द्वारा किया जा रहा था उसको रेस्ट्रिक्ट किया गया। इसी प्रोसेस में जो है मद्रास प्रेसिडेंसी के बहुत सारे पेस्ट्रोलिस्ट और नोमैडिक जो कम्युनिटीज हैं जैसे कि कोरावा, कराचा और येरुकुला, ये सब जो है लाइवलीहुड के साधन खो बैठे। इनमें से कुछ को जो है क्रिमिनल ट्राइब कहा जाने लगा और ये जो है गवर्नमेंट की निगरानी में फैक्ट्रीज, माइंस और प्लांटेशन में जो है काम करने के लिए मजबूर हो गए। काम के ये जो नए अवसर आए थे इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं था कि उनकी जीवन स्थिति में कोई सुधार हुआ हो। आसाम के टी प्लांटेशन में काम करवाने के लिए झारखंड के संथल्स और उरांस और छत्तीसगढ़ के गोंड जैसे फॉरेस्ट कम्युनिटीज के मेन और वुमेन को जो है रिक्रूट किया गया, मतलब कि भर्ती किया गया। उनकी जो वेज होती थी वो बहुत ही कम थी और जो कंडीशन था वर्क का वो भी बहुत ही खराब था और उन्हें जो है उनके गांवों से उठाकर भर्ती तो कर लिया गया था लेकिन उनकी वापसी जो है आसान नहीं थी। तो हम देख सकते हैं कि उनकी जो परेशानी है अब बढ़ने लगी थी। इन्हीं सब परेशानियों के कारण बहुत सारे रिवेलियन हुए। तो चलिए अब हम बात करेंगे रिवेलियन इन द फॉरेस्ट। तो इंडिया और वर्ल्ड के बहुत सारे पार्ट्स में जो फॉरेस्ट कम्युनिटीज थी उन्होंने अपने ऊपर जो चेंजेस जो है इंपोज किया गया था उसके खिलाफ बगावत कर दी। ब्रिटिश के खिलाफ इन मूवमेंट में बहुत सारे लीडर्स जैसे कि संथल परगना के सिद्धू और कानू, छोटा नागपुर के बिरसा मुंडा और आंध्र प्रदेश के अल्लूरी सीताराम राजू, इनको आज भी सॉन्ग्स और स्टोरीज के थ्रू याद किया जाता है। अब हम डिटेल में ऐसे ही एक रिबेलियन का डिस्कस करेंगे जो कि 1910 में जो है किंगडम ऑफ बस्तर में हुई थी।
तो हमारा अगला टॉपिक है द पीपुल ऑफ बस्तर। तो चलिए बस्तर के लोगों के बारे में जानते हैं। तो ये जो बस्तर है वो छत्तीसगढ़ के साउदर्न मोस्ट पार्ट पर आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और महाराष्ट्र के बॉर्डर से लगा हुआ है। बस्तर का जो सेंट्रल पार्ट है वो प्लेट्यू पर है। इस प्लेट्यू के नॉर्थ में जो है छत्तीसगढ़ प्लेन है और साउथ में जो है गोदावरी प्लेन है। और ये जो रिवर इंद्रावती है ये बस्तर के आर पार ईस्ट से वेस्ट की तरफ जो है बहती है। और बस्तर में जो है बहुत सारी कम्युनिटीज रहती हैं, जैसे कि मारिया और मुरिया गोंड्स, धुरवाज, भतराज और हलबाज। ये सारे जो हैं अलग-अलग लैंग्वेज बोलते हैं, लेकिन ये जो है कॉमन कस्टम और बिलीफ को शेयर करते हैं। मतलब कि इनके जो रीति रिवाज और जो विश्वास हैं वो एक जैसे हैं। बस्तर के लोग जो हैं वे मानते थे कि हर एक गांव को जो है उसकी जमीन अर्थ मतलब कि धरती माँ से मिली है और बदले में जो है वे प्रत्येक त्योहार पर जो है मतलब प्रत्येक फेस्टिवल पर जो है वे अर्थ को मतलब कि धरती को चढ़ावा चढ़ाते हैं। अर्थ के अलावा वे रिवर, फॉरेस्ट और माउंटेन की आत्मा को भी उतना ही मानते हैं। चूंकि सारे जो विलेज थे वे जानते थे कि उनका जो बाउंड्री है वो कहाँ लाई करता है, इसलिए अपने बाउंड्री के अंदर में जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज होती थी वे उनका देखभाल करते थे। और अगर एक विलेज का जो आदमी है वो दूसरे विलेज के फॉरेस्ट से कोई ऊँट लेना चाहता है तो उसे जो है एक स्मॉल फी देना पड़ता था और उसे कहते थे देवसरी, दंड और मैन। वहीं कुछ गांव जो है अपने जंगलों को प्रोटेक्ट करने के लिए वॉचमैन रखते हैं, जिन्हें वेतन के रूप में हर घर से थोड़ा-थोड़ा अनाज दिया जाता है। इसके अलावा हर साल जो है एक बड़ी सभा का आयोजन होता है, जहां पर प्रगना के मतलब कि गांव के जो एक समूह होता है उसके गांव के जो मुखिया होते हैं वो जुटते हैं और जंगल सहित मतलब कि फॉरेस्ट सहित तमाम दूसरे अहम मुद्दों पर चर्चा करते हैं। तो ये तो हमने बस्तर के लोगों के बारे में जाना। अब हम बात करेंगे the fears of the people, मतलब लोगों का डर। तो कॉलोनियल गवर्नमेंट ने 1905 में जब जंगल के 2/3 हिस्से को रिजर्व कर दिया और शिफ्टिंग कल्टीवेशन को रोकने, हंटिंग और फॉरेस्ट प्रोड्यूस के कलेक्शन करने पर पाबंदी लगाने जैसे प्रस्ताव जो है रखे, तो बस्तर के लोग जो है वे बहुत ही परेशान हो गए। कुछ गांव को जो है रिजर्व फॉरेस्ट में इस शर्त पर रहने दिया गया कि वे जो है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लिए पेड़ों की कटाई और ट्रांसपोर्ट का काम मुफ्त में करेंगे और जंगल को जो है आग से बचाए रखेंगे।
बाद में जो है इन्हीं फॉरेस्ट को फॉरेस्ट विलेज कहा जाने लगा। वहीं दूसरे विलेज के लोगों को जो है डिस्प्लेस कर दिया गया बिना कोई नोटिस या कंपनसेशन के। बहुत ही लंबे समय तक विलेजर जो हैं लैंड रेंट के बढ़ जाने से और कॉलोनियल ऑफिशियल द्वारा फ्री लेबर के लिए और गुड्स के लिए डिमांड के कारण जो है वे सफर करते रहे। और इसके बाद भयानक फैमिन का दौर आया जो कि 1899 से 1900 में और फिर से 1907 से लेके 1908 तक। और इसमें जो है रिजर्वेशन जो है एक तरह का चिंगारी का काम किया। इसके बाद लोगों ने बाजारों में, त्योहार के मौके पर और जहां कहीं भी कई गांवों के मुखिया और पुजारी जो है इकट्ठा होते थे वहां जमा होकर इन मुद्दों पर चर्चा करना शुरू कर दिया। और इसका जो इनिशिएटिव है वो लिया गया कांगड़ा फॉरेस्ट के धुरवास के द्वारा, जहां रिजर्वेशन जो है पहली बार लागू हुई थी। हालांकि कोई एक व्यक्ति जो है इनका नेता नहीं था, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो नेथानार गांव के गुंडाधुर को जो है इस आंदोलन का एक इंपॉर्टेंट फिगर मानते हैं। 1910 में mango box, a lump of earth, chillies और एरोज, मतलब कि आम की टहनियाँ, मिट्टी के ढेले, मिर्च और तीर जो है वो गांव-गांव का चक्कर काटने लगे। यह जो है गांवों में ब्रिटिश के खिलाफ बगावत का संदेश था और हर एक गांव ने जो है इस बगावत के खर्चे में कुछ न कुछ मदद दी। इसके बाद बाजारों को जो है लूटा गया, ऑफिशियल और ट्रेडर्स के घर, स्कूल और पुलिस स्टेशन को जो है जलाया गया और लूटा गया और ग्रेन को जो है रीडिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, मतलब फिर से बांट दिया गया। जिन पर भी हमले हुए वे किसी न किसी तरीके से कॉलोनियल स्टेट और ऑपरेसिव लॉ से जुड़े हुए थे। विलियम वार्ड जो कि एक मिशनरी था, उसने जो है इस इवेंट को ऑब्जर्व किया और लिखा कि सभी डायरेक्शन से जो है जगदलपुर में police, merchant, forest peon, school master और इमिग्रेंट्स जो है चले आ रहे हैं। तो जब ब्रिटिश ने यह बगावत देखा तो उसको कुचलने के लिए सैनिक भेजे। इसको देखकर आदिवासी जो लीडर थे वे चाहते थे कि नेगोशिएट कर ले, लेकिन ब्रिटिश ने क्या किया कि उनके कैंप को चारों तरफ से घेर लिया और उन पर गोलियां चला दी। इसके बाद रिबेलियन में शरीक होने वाले लोगों पर कोड़े बरसाते और उन्हें सजा देते जो है सैनिक गांव-गांव घूमने लगे। ज्यादातर जो गांव थे वे खाली हो गए क्योंकि लोग जो हैं वे भागकर जंगलों में चले गए थे। ब्रिटिश को फिर से कंट्रोल पाने में 3 महीने लग गए, फिर भी वे गुंडाधुर को कभी नहीं पकड़ सके।
इन सब में विद्रोहियों की सबसे बड़ी जीत ये रही कि जो रिजर्वेशन का काम था वो कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दिया गया और रिजर्व एरिया को भी 1910 से पहले की योजना से लगभग आधा कर दिया। इन सब के बाद भी बस्तर के जंगलों और लोगों की जो कहानी है यहीं खत्म नहीं होती। आजादी के बाद भी लोगों को जंगलों से बाहर रखने और जंगलों को इंडस्ट्रियल यूज के लिए रिजर्व करने की जो नीति है वो कायम रही। इसके बाद 1970s में जो है वर्ल्ड बैंक ने प्रपोज किया कि नेचुरल साल फॉरेस्ट जो कि 4600 हेक्टेयर एरिया में है उसको रिप्लेस करना चाहिए ट्रॉपिकल पाइन से, ताकि प्रोवाइड किया जा सके पल्प पेपर इंडस्ट्री को। लेकिन लोकल इन्वायरमेंटलिस्ट के विरोध के फलस्वरूप जो है इस योजना को रोक दिया गया। आइए अब हम एशिया के एक और हिस्से इंडोनेशिया की तरफ चले, जरा देखें कि इसी वक्त जो है वहां क्या कुछ हो रहा था। तो हमारा अगला टॉपिक है forest transformations in the Java, मतलब जावा के जंगलों में हुए बदलाव। जावा जो है आजकल इंडोनेशिया के राइस प्रोड्यूसिंग आइलैंड के रूप में फेमस है, लेकिन एक जमाने में जो है ये मोस्टली कवर्ड होता था फॉरेस्ट से। जो कॉलोनियल पावर इंडोनेशिया में थी वो डच थी, और जैसा कि हम देखेंगे कि इंडिया और इंडोनेशिया के जो फॉरेस्ट लॉज थे उसमें काफी सिमिलरिटीज थी। इंडोनेशिया में जावा ही वो जगह है जहां पे डच ने जो है फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्टार्ट किया था। ब्रिटिश की तरह ही वे जो है टिम्बर चाहते थे जावा से, ताकि शिप को बिल्ड कर सके। अगर हम उसकी पॉपुलेशन की बात करें तो 1600 में जो उसका पॉपुलेशन था वो लगभग 3.4 मिलियन था। वहां पे बहुत सारे जो विलेज थे वो फर्टाइल प्लेन में पड़ते थे, लेकिन बहुत सारे कम्युनिटीज ऐसे भी थे जो माउंटेन्स पर रहते थे और शिफ्टिंग कल्टीवेशन को जो है प्रैक्टिस करते थे। तो ये तो हमने जावा के बारे में जाना। अब हम बात करेंगे जावा के वुड कटर्स की, मतलब जावा के लकड़हारे की। तो जावा का जो कलंग कम्युनिटी था वो स्किल्ड फॉरेस्ट कटर्स और शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे, और इन लोगों का इंपॉर्टेंस जो है इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि 1755 में जब जावा की माताराम किंगडम जो है स्प्लिट हुई तो यहाँ के 6000 जो कलिंग परिवार थे उनको भी दोनों राज्यों में, मतलब कि दोनों किंगडम में जो है बराबर बराबर बांट दिया गया। उनके एक्सपर्टीज के बगैर जो है टीक की कटाई कर राजा के महल बनाना बहुत मुश्किल था। और यही कारण है कि जब डच ने जो है एटीन सेंचुरी में फॉरेस्ट पर कंट्रोल करना शुरू किया तो उन्होंने भी कोशिश किया कि कलंग जो है उनके लिए काम करे।
लेकिन 1770 में जो है कलंग ने जवाना के डच फोर्ट पर हमला करके इसका विरोध किया, पर इस विद्रोह को जो है दबा दिया गया। तो ये तो हमने जावा के वुडकटर्स के बारे में जाना और अब हम बात करेंगे डच साइंटिफिक फॉरेस्ट्री की। तो नाइनटीन सेंचुरी में जब लोगों के साथ साथ इलाकों पर कंट्रोल स्थापित करना जो है जरूरी लगने लगा, तो डच ने जो है जावा में फॉरेस्ट लॉ लागू कर विलेजर की जो जंगल तक पहुंच थी उस पर रेस्ट्रिक्शंस लगा दी। इसके बाद बोट या हाउस बनाने जैसे खास उद्देश्य के लिए सिर्फ चुने गए जंगलों से ही लकड़ी काटी जा सकती थी और वो भी कड़ी निगरानी में। इसके अलावा विलेजर्स को जो है कैटल को ग्रेज करने, ऊंट को बिना परमिट के ट्रांसपोर्ट करने और फॉरेस्ट रोड पर जो है हॉर्स कार्ट या फिर कैटल के ट्रेवल करने पर जो है पनिश किया जाता था। इसके बाद भारत की तरह ही शिप बिल्डिंग और रेलवेज के लिए फॉरेस्ट को मैनेज करने के लिए फॉरेस्ट सर्विस को इंट्रोड्यूस किया गया। 1882 में अकेले जावा से ही टू लाख एट्टी थाउजेंड स्लीपर को एक्सपोर्ट किया गया। और जाहिर सी बात है कि पेड़ को काटने के लिए, लॉग्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए और स्लीपर्स को प्रिपेयर करने के लिए लेबर की आवश्यकता थी। डच ने जो है पहले तो जंगलों में खेती की जमीन पर रेंट लगा दिया और बाद में कुछ गांवों को जो है इस शर्त पर इससे मुक्त कर दिया कि वे जो है कलेक्टिवली पेड़ काटने और लकड़ी ढोने के लिए फ्री लेबर या बफेलो को प्रोवाइड करने का जो काम है वे मुफ्त में किया करेंगे। इस सिस्टम को जो है ब्लैंड डॉग डीएनस्टेन के नाम से जाना गया। बाद में फॉरेस्ट विलेजर को जो है रेंट में माफी की बजाय जो है स्मॉल वेज दिया जाने लगा, लेकिन फॉरेस्ट लैंड पर कल्टीवेट करने का जो राइट है उस पर रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई। तो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे सामीन्स चैलेंज, मतलब सामीन की चुनौती। तो 1890 के आसपास टीक फॉरेस्ट में स्थित रानदुबलांतुंग गांव के निवासी सुरांतिको सामीन ने जो है जंगलों के ओनरशिप पर सवाल खड़ा करना शुरू कर दिया। उनका तर्क था कि चूंकि हवा, पानी, जमीन और लकड़ी जो है वो स्टेट की बनाई हुई नहीं है, इसलिए उन पर उनका अधिकार नहीं हो सकता। जल्द ही एक वाइड स्प्रेड मूवमेंट जो है वो खड़ा हो गया। इस आंदोलन को ऑर्गेनाइज करने वालों में सामीन का सन इन लॉ, जो कि मतलब दामाद था, वो भी सक्रिय था।
इसके बाद 1907 तक जो है 3000 परिवार जो है उसके विचारों को मानने लगे थे। इसके बाद डच जो है जब लैंड का सर्वे करने आए तो कुछ सामनिस्ट ने अपनी जमीन पर लेटकर इसका विरोध किया, जबकि दूसरे लोग जो हैं टैक्स, फाइन और लेबर के रूप में परफॉर्म करने से इनकार कर दिया। तो हम देख सकते हैं कि सामिन्स ने बहुत ही अच्छा विरोध किया। तो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे वार एंड डिफॉरेस्टेशन की। तो फर्स्ट वर्ल्ड वार और सेकेंड वर्ल्ड वार का जो है जंगलों पर गहरा असर पड़ा। इस समय भारत में जो है सारे वर्किंग प्लान जो है उसको स्थगित कर दिया गया और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने जो है ब्रिटिश वार नीड्स को पूरा करने के लिए बहुत सारे ट्रीज को काट दिए। वहीं जावा पर जापानियों के कब्जे से ठीक पहले डच ने जो है स्कॉर्च अर्थ पॉलिसी अपनाई, जिसके तहत 100 मिल्स को जो है डिस्ट्रॉय कर दिया गया और टीक लॉक्स को जो है जला दिया गया, जिससे वे जो है जापानियों के हाथ न लग पाए। इसके बाद जापानियों ने जो है फॉरेस्ट को बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया अपने वार इंडस्ट्रीज के लिए और फॉरेस्ट विलेजर को फोर्स किया कि वे जो है फॉरेस्ट को काटे। इसके बाद बहुत सारे गांव वालों ने जो है इस अवसर का लाभ उठाकर जंगलों में अपनी खेती को एक्सपेंड किया, मतलब कि विस्तार किया। वहीं जब वार खत्म हुआ तो उसके बाद जो है इंडोनेशियन फॉरेस्ट सर्विस के लिए इन जमीनों को वापस हासिल करना कठिन था। इसके बाद इंडिया की तरह ही लोगों की जो ज़रूरतें थी एग्रीकल्चर लैंड के लिए और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का जो डिज़ायर था कि हम जो है लैंड को कंट्रोल करेंगे और लोगों को जो है इससे दूर रखेंगे, इन सब के कारण दोनों में कन्फ्लिक्ट होने लगी। तो इसमें हमने देखा कि वार के कारण जो है डिफॉरेस्टेशन कैसे जुड़ी हुई थी। अब हम बात करेंगे new developments in the forestry. तो 1980 के दशक से जो है एशिया और अफ्रीका की सरकारों को यह समझ में आने लगा कि साइंटिफिक फॉरेस्ट्री और फॉरेस्ट कम्युनिटीज को जो है जंगलों से बाहर रखने की नीतियों के चलते ही बार-बार टकराव पैदा होते हैं। इसके परिणाम स्वरूप ये देखने को मिला कि अब जो है टिम्बर को कलेक्ट करने की बजाय फॉरेस्ट को कंजर्व करना जो है इंपॉर्टेंट गोल बन गया। गवर्नमेंट ने जो है अब ये रिकॉग्नाइज किया कि अगर हमें इस गोल को पूरा करना है तो जो लोग जो है फॉरेस्ट के नज़दीक रहते हैं उनको भी इन्वॉल्व करना पड़ेगा इसमें। बहुत सारे केसेस में मिजोरम से लेके केरल तक इंडिया में हर कहीं जो है घने जंगल सिर्फ इसलिए बच पाए क्योंकि विलेज ने जो है सरना, देवराकुडू, कान, राई इत्यादि नामों से पवित्र बगीचा समझकर इसकी रक्षा की, मतलब सैक्रेड ग्रोव समझ के इसकी प्रोटेक्शन की।
कुछ विलेज ने जो है फॉरेस्ट गार्ड पर निर्भर होने की बजाय अपने फॉरेस्ट की पेट्रोलिंग खुद की, जहां पर प्रत्येक हाउस होल्ड का जो आदमी है वो टर्न बाय टर्न इसकी देखभाल करता था। आज जो है लोकल फॉरेस्ट कम्युनिटीज और इन्वायरमेंटलिस्ट जो है वो सोच रहे हैं different form of forest management की, ताकि वे फॉरेस्ट को जो है बहुत ही अच्छे तरीके से यूज कर सके और साथ ही साथ फॉरेस्ट में जो कम्युनिटीज रह रही हैं उन्हें भी ज़्यादा परेशानी ना हो और उनके लाइवलीहुड को खतरा ना पहुंचे। तो इसके साथ ही ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं, आपके क्वेश्चन का जवाब जल्द से जल्द मिल जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। ठीक है, फिर मैं अगले चैप्टर के साथ मिलता हूँ। Thank you for watching this video. God bless you.